जय हिंद प्यारे साथियों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं india post gds की भर्ती के बारे में। शेड्यूल सेकंड की जो आपकी वैकेंसी निकाली गई थी, जिसमें कुल पदों की संख्या तीस हजार इकतालीस थी, इसकी सेकंड एंड थर्ड लिस्ट के बारे में मैं बात करने वाला हूं और आप सभी को बताने वाला हूं कि कब तक आपकी जो लिस्ट है वो जारी हो जाएंगी यहाँ पे, क्योंकि दूसरी तीसरी लिस्ट भी आने वाली है। तो सारी चीजें मैं आपको क्लियर करूंगा, साथ ही मैं ये भी क्लियर करूंगा कि कितनी आपकी जो मेरिट है वो कम जा सकती है। जो पचास साठ सत्तर परसेंटेज वाले कैंडिडेट है उनका नाम मेरिट लिस्ट में शामिल हो सकता है या नहीं, तो पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं और आप सभी को पूरी जानकारी देते हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो मैं बात करूंगा वो बात करूंगा आपकी मेरिट लिस्ट के बारे में कि यहाँ पे आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो कब तक आएंगी और कितनी मेरिट लिस्ट आएंगी। इसके बाद हम बात करेंगे लो कट ऑफ की कि कितनी कट ऑफ आपकी नीचे जा सकती है। तो सबसे पहला जो सवाल आता है वो आता है मेरिट लिस्ट का कि मेरिट लिस्ट आपकी कब तक जारी हो जाएगी। तो आप सभी को बताएं कि 16 सितंबर तक के लिए बोला हो गया था आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, यानी कि जो कैंडिडेट सेलेक्ट हुए थे लगभग अट्ठाईस हजार से अधिक कैंडिडेट की वो पहली वाली लिस्ट जारी की गई थी, जो आपका रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था और उसमें डेट दी गई थी कि आपको 16 सितंबर तक जाके अपने ऑफिस में जाके वो वेरिफिकेशन अपना करवा लेना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। अब उसका टाइम हो चुका है कंप्लीट, तो जितने कैंडिडेट जो भी वहां पे नहीं पहुंचे होंगे अट्ठाईस हजार में से, वो सभी वैकेंसी क्या है वैकेंट है और उनके लिए क्या होगी, अब नई लिस्ट जारी हो जाएगी। अब लिस्ट की हम यहाँ पे बात करें तो केवल ऐसा नहीं है कि आपकी केवल यहाँ पे सेकंड लिस्ट आएगी। आप सभी को बता दें कि सेकंड के बाद थर्ड लिस्ट भी आएगी और थर्ड लिस्ट के बाद और भी आपकी लिस्ट आना बाकी है। तो इसी तरीके से और भी आपकी काफी लिस्ट आएंगी, लेकिन अभी जो बात करेंगे वो करेंगे यहाँ पे सेकंड एंड थर्ड लिस्ट के बारे में और फिर बात करेंगे आपकी लो कट ऑफ के बारे में। तो सेकंड एंड थर्ड लिस्ट की अगर मैं बात करूं तो तेईस सितंबर तक आपकी जो लिस्ट होगी वो जारी हो जाएगी। ये आपका कंफर्म है कि तेईस सितंबर तक आपकी ये जो लिस्ट होगी वो जारी हो जाएगी। एक दो दिन आगे पीछे हो सकता है, तो इस चीज का आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं कि बिल्कुल पत्थर की लकीर मान लेते हैं, तो बहुत सारी चीजें होती हैं जिसकी वजह से कभी कभार बदलाव भी हो जाते हैं। तो आप इतना मान के चलो कि लगभग तेईस सितंबर तक उम्मीद है कि आपकी जो नई लिस्ट है सेकंड या थर्ड लिस्ट वो आपकी जारी हो जाएगी। अब इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे लो कट ऑफ के बारे में कि आपकी जो मेरिट है वो कितनी लो जा सकती है, कि जो कैंडिडेट जिनके पचास परसेंट या फिर साठ परसेंट या फिर सत्तर परसेंट वाले जैसे कैंडिडेट हैं, क्या उनका सिलेक्शन हो सकता है? क्योंकि आप सभी को पता है कि जो आपका रिजल्ट आया था जब फर्स्ट लिस्ट आपकी जारी हुई थी उसमें भी खूब हंड्रेड परसेंट, नाइन्टी नाइन परसेंट और नाइन्टी एट परसेंट वालों के ही सिलेक्शन हुए थे, बाकी का लो मेरिट वालों का कहीं पर भी सिलेक्शन नहीं हुआ था। तो देखिए, इसके लिए मैं आपको क्लियर एक चीज बोलना चाहूंगा कि जब तक ये सिस्टम में बदलाव नहीं करेंगे तब तक कोई उम्मीद नहीं है कि नीचे आपकी मेरिट जाएगी, क्योंकि पूरा सिस्टम का फेलियर आप सभी को पता है कि इन्हें दस दस मेरिट लिस्ट निकालनी पड़ रही है हर एक भर्ती में, और यहाँ पे सौ परसेंट वाले और नब्बे परसेंट वाले, निन्यानवे वाले, अट्ठानवे वाले कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं। अब आप ये समझो कि अभी आपकी मेरिट लिस्ट ही हंड्रेड पे और नाइन्टी नाइन और नाइन्टी एट पे लग रही है, तो साठ सत्तर पचास वालों का क्या ही बनेगा। यानी सीधा सीधा मैं कहूंगा कि अगर इन्होंने सिस्टम में सुधार नहीं किया, अगर ये कोई खास स्टेप नहीं उठाते तो आप इतना मान लेना कि 50, 60, 70 वाले सभी बच्चे भूल जाए। इवन मैं तो कहूंगा कि 80 वालों का भी नॉर्मल कैटेगरी में मुश्किल है, मुश्किल ही हो पाएगा, क्योंकि जब इतनी हायर कट ऑफ जाएगी तो कोई चांस नहीं है मेरे भाई। और मैं फिर कह रहा हूं कि जब तक डाक विभाग इसके लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाएगा तब तक इसके रिजल्ट का जो ये घपला है ये इसी तरीके से चलता रहेगा और इसी तरीके से हर बार मेरिट पे मेरिट आती रहेंगी, लेकिन कट ऑफ आपको कम देखने के लिए नहीं मिलेगी। तो जो भी चीजें हैं वो मैंने आपको बता दी हैं। यहाँ पे 22-23 तारीख में आपकी नई लिस्ट जारी हो जाएगी। इसके बाद भी आपकी फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, आठ आठ दस दस मेरिट लिस्ट जारी होती रहेंगी। आप अपना बस नाम चेक करते रहना, शायद आपका नाम आ जाए। लेकिन उम्मीद इतने कम परसेंटेज है तो भाई बहुत ही कम है। लेकिन अगर हाँ आपके नाइन्टीज में अगर परसेंटेज है, यानी कि 90 तक आपकी परसेंटेज है, जैसे जनरल ओबीसी कैंडिडेट की मैं बात करूं तो इनका सिलेक्शन यहाँ पे चांस बन सकते हैं। बाकी का इससे नीचे जैसे ही आप बिलो जाओगे तो आपके चांस बहुत ही कम हो जाएंगे। बाकी का 16 सितंबर तक अगर कोई बच्चा भी अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने नहीं गया है तो वो रिजेक्ट माना जाएगा। अब नई लिस्ट जारी होगी तो इसलिए आप सभी अपडेट रहिएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं चल पाता है कि लिस्ट जारी हो चुकी है और वो 6-7 दिन के अंदर अगर अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करवाने जाते हैं तो उन्हें रिजेक्ट कर दिया जाता है। उम्मीद करता हूं पूरी जानकारी शॉर्ट डिटेल में आप सभी को मिल गई होगी। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में अभी आपको हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। सो thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।